देखिए, जल्दबाजी में कोई गलत फैसला नहीं लेना चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना सही है या गलत है। जैसे कि आप कोई बिजनेसमैन हैं, कोई दुकान करते हैं, या फिर आप खेती बाड़ी करते हैं, या फिर आप शादीशुदा हैं, आपके बाल बच्चे हैं और आपके कामयाबी और जो है आपके घर के कामकाज का जो है एकमात्र आप ही साधन है। तो अगर आप इस तरीके से बिजी आदमी हैं तो क्या आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज यानी गवर्नमेंट deled College आपके लिए सही रहेगा या नहीं रहेगा? क्योंकि आपको पता है कि अभी एडमिशन का समय है, तो अभी आप जो है कि गवर्नमेंट, बहुत सारे बच्चे क्या हर कोई यही चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, तो वो आगे पीछे कुछ भी नहीं सोचते हैं। वो सोचते हैं कि भाई अटेंडेंस करना नहीं पड़ेगा, रेगुलर क्लास करना नहीं पड़ेगा, तो ये गलत सोच है भाई। तो आज की इस वीडियो में मैं आपका पूरा पोल खोलने वाला हूँ, हर चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना सही है या गलत है, क्या रेगुलर डेली क्लास करनी पड़ती है या फिर कभी-कभी क्लास जाना पड़ता है, कितना अटेंडेंस चाहिए, हर चीज़ में आपको इस वीडियो में सही जानकारी दूंगा। कोई ये नहीं कि मैं अपनी बात मनगढ़ंत बात बताऊंगा, नहीं, बल्कि ये जो है कॉलेज से लिया गया न्यूज़ है, कॉलेज से पता क्या हुआ न्यूज़ है, और पिछले 2022 2023 से जो दो वर्षों का जो कि मेरा जो अनुभव है उससे मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, आप लोग लाइक नहीं करते हैं। और उसके बाद में चैनल को अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए बात करते हैं। तो देखिए, deled admission 2024 के लिए अभी जो बच्चे एडमिशन लेना जा रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान देंगे इस बात पर कि एडमिशन लेने से पहले देखिए कि गवर्नमेंट कॉलेज का जो नियम है वो क्या कहता है। तो सवाल है आपके सामने में कि क्या रेगुलर क्लास करना पड़ता है deled में, deled में? तो सबसे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर लेता हूं, फिर प्राइवेट की बात बाद में करूंगा। तो गवर्नमेंट कॉलेज की अगर मैं बात कर लूं तो गवर्नमेंट कॉलेज में रेगुलर क्लास करनी पड़ती है, ये बात बिल्कुल और हंड्रेड परसेंट सत्य है। आप कहीं पर भी जा करके पता कर लीजिए, रेगुलर क्लास आपको करना ही पड़ेगा, उसमें कुछ भी हो जाए। ठीक है, बाय चांस अगर आपका क्लास छूट जाता है एक दिन तो चलेगा, दो दिन छूट जाता चलेगा, अगर तीन दिन या चार दिन अगर आपका छूट जाता है तो आपको क्लास से बाहर कर दिया जाएगा। और आपका जो है कि फाइनल में जब एग्जाम होता है deled का, फर्स्ट ईयर का, फिर सेकंड ईयर का, तो आपको एग्जाम में बैठने के लिए नहीं दिया जाएगा। बल्कि जिस प्रकार से आप छोटे में कॉलेज जाते थे, टेंथ क्लास में या फिर एलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, जिस प्रकार से आप कॉलेज जाते थे पढ़ने के लिए, स्कूल जाते थे पढ़ने के लिए, बैग उठा करके, उसी प्रकार से आपको deled में भी रेगुलर क्लास करना पड़ेगा, डेली का डेली आपको क्लास जाना पड़ेगा। ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या सर हम पैसे दे करके मैनेज कर सकते हैं?
तो जी नहीं, बिल्कुल नहीं। इस तरीके से अगर हो तो मानिए कि दोनों ईयर का बीस हजार रुपया लगता है डीएलएड का कोर्स करने में गवर्नमेंट से, तो पचास हजार आदमी हर कोई दे देगा, तीस हजार रुपये एक्स्ट्रा दे देगा और बोलेगा सर मेरा अटेंडेंस बना दीजिए। हर कोई ऐसा बोलना लगे, बोलने लगे तो फिर क्लास कौन जाएगा भाई, कोई नहीं जाएगा। इसीलिए यह नियम नहीं है, आप पैसे दे करके कॉलेज वाले को खरीद नहीं सकते हैं, मैनेज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए एक ही रास्ता है कि आपको कॉलेज में एडमिशन जाना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर सवाल है कि आप दुकान वाले हैं, आप बीवी बाल बच्चे वाले हैं, आप खेती बाड़ी वाले इंसान हैं, आप बिजी आदमी हैं, तो आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज मेरे हिसाब से नहीं है, आपको प्राइवेट में जाना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा जो सवाल है, क्या सर प्राइवेट कॉलेज का भी यही नियम है क्या, जो गवर्नमेंट का है, क्या प्राइवेट में भी डेली क्लास जाना पड़ता है? तो जी नहीं, प्राइवेट का मतलब ही होता है प्राइवेट, उसमें आप पैसे दे करके मैनेज कर सकते हैं। हाँ, पूरे बिहार के अंदर में एक दो कॉलेज ही ऐसा है जहां पर आपको रेगुलर क्लास चलती है, रेगुलर क्लास जाना पड़ेगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहां पर पैसे से भी मैनेज होता है, आपको एक्स्ट्रा रुपया देना पड़ेगा। ये नहीं कि आप एडमिशन के समय में जो एडमिशन फीस उनका था एक लाख डेढ़ लाख टका वही दे करके आप चले आए, तो नहीं, अटेंडेंस बनाने के लिए भी अलग से रुपया देना होगा आपको दोस्तों, अलग से रुपया देना होगा, ठीक है। इतना बात ध्यान में रखेंगे आप। तो बात यहाँ पर मेरा क्या समझ में आया कि गवर्नमेंट कॉलेज में रेगुलर क्लास जाना पड़ेगा, कोई बहाना नहीं। उसके बाद अगर आप रेगुलर क्लास नहीं जाएंगे तो आपको फाइनल एग्जाम में बैठने के लिए नहीं दिया जाएगा, आपको सर्टिफिकेट आपके नाम पे इशू नहीं करेगा, आपको कॉलेज से नाम कटवा सकता है। गवर्नमेंट कॉलेज में ऐसा होता है, प्राइवेट में आप मैनेज कर सकते हैं। I hope आपको हर चीज़ का जवाब मिल गया होगा। इसीलिए आप सोच समझ करके फैसला करें कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए कि प्राइवेट कॉलेज चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।